बोलो श्री Prannath प्यारे की जय, बोलो श्री सतगुरु महाराज की जय, पन्ना धाम की जय, सर्व सुंदर साथ की जय। आप सभी सुंदर साथ जी के धाम हृदय में विराजमान शोभायमान प्राण प्रियतम राज रसिक हे प्रियम, आपके नूरी कोमल चरणारविंद में कोटान कोट प्रणाम जी। सुंदर साथ जी, पुनरावृत्ति डे टू यानी दूसरा दिन आज रिवीजन का। आई होप आज या कल तक हो जाएगी, पर इसी बहाने आपने देखा कितने सुंदर सुंदर जो थंबनेल्स बनकर आए थे, उनकी पुनरावृत्ति तो जरूर हो रही है। अति सुंदर सेवा ये प्यारा बनाने के लिए भी हमारे भाई के चरणों में कोटान कोट प्रणाम जी। आइए सुंदर साथ जी, रिवीजन पर जाने से पहले आइए चलते हैं अति सुंदर वाणी गायन की ओर, और वो भी हमारी रसीला बेन के मुख से। प्रणाम जी रसीला बेन, प्रणाम जी।
नहीं है दीदी, दीदी मेरा तो हो गया, परसों था मेरा।
आपका नहीं है? आपका हो गया? एक मिनट सुंदर साथ जी रुकिएगा जी। मंजुला बेन है आज तो जी, सॉरी सॉरी सुंदर साथ जी। प्रणाम जी मंजुला बेन, आपके चरणों में प्रणाम जी। कितना धैर्य,
प्रणाम जी सोनिया दीदी, प्रणाम जी सभी सुंदर
प्रणाम जी, कितना धैर्य, कितनी पेशेंस है मंजुला बेन आप में। आपने हैंड भी रेज नहीं किया कि आज मेरी बारी है। सो स्वीट ऑफ। प्रणाम जी, आप शुरू कीजिए।
प्रणाम जी, प्रणाम जी। बोलो श्री Prannath प्यारे की जय, सतगुरु महाराज की जय। रास का प्रकरण है पहला। हवे पहला मोह जलनी कहुआ, तेता दुख रूपी दिन रात। દાવા ન લબલે કઈ બાત તેની કેટલી કહું વિખ્યાત। હવે પહેલા મોહ જલની કહુવા, તેતા દુઃખ રૂપી દિન રાત। માયાના મુખ માહેથી જુગતે કાઢી જો, દૈતા જારક અતિ ગણી, દૈત જારક અતિ ગણી માયા કીધી પાદરી દોર। હવે પહેલા મોહ જલની કહુવા, તેતા દુઃખ રૂપી દિન રાત. ધની ના જેમ ધનવટ લીધી ભલી પેરે સા. આ દુઃખ રૂપની મુખ માહેથી, આ દુઃખ રૂપની મુખ માહેથી બીજો કોણ કરે બિના આધાર. હવે પહેલા મોહ જલની કહુવા તેતા દુઃખ રૂપી દિન રાત. તમે કૃપા કીધી અતિ ધની, જાની મૂલ સગાઈ કરતની. માયા પાડી પર તાલે હની, માયા પાડી પર તાલે હની બલ કીધું મુને મારદની. હવે પહેલા મોહ જલની કહુવા તેતા દુઃખ રૂપી દિન રાત. હવે એ ધન મેં જો પે જાન્યું, જીભ્યાએ ન જાય વખાન્યું. મારા હૈડામાં આન્યું, મારા હૈડામાં આન્યું, અમ વિના કોને ન માન્યું. હવે પેલા મોહ જલની કહુવા તેતા દુઃખ રૂપી દિન રાત. મેં ચિત્ત માહે ચિતવ્યું, ચાન્યું કરશું સેવા સા. મળ્યો તને મુને ધામનો, મળ્યો તને મુને ધામનો સુફલ કરું અવતાર. હવે પહેલા મોહ જલની કહુવા તેતા દુઃખ રૂપી દિન રાત. મનના મનોરથ પૂરન કીધા મારા અનેક વાર. વરને જાય ઇન્દ્રાવતી, વરને જાય શ્રી ઇન્દ્રાવતી, મારા આત્મના આધાર. હવે પેલા મોહ જલની કહુવા તેતા દુઃખ રૂપી દિન રાત. હવે પહેલા મોહ જલની કહુવા तेता दुख रूपी दिन रात। बोलो श्री प्राणनाथ प्यारे की जय, धाम के धनी की जय, सर्व सुंदर साथ की जय। प्रणाम जी सोनिया दीदी, प्रेम प्रणाम जी, प्रणाम
प्रणाम जी, आपके चरणों में कोटि कोटि प्रणाम जी। अति सुंदर, ऐसे लगता है जैसे बारियां गाई जाती होंगी ना, तो कहीं से गुजरात की खुशबू आती होगी, कहीं से कोई और प्रदेश की खुशबू आती होगी, पंजाब की भी एक सखी गाया करती थी वहां पे। अति सुंदर, आपके चरणों में प्रणाम जी, अति मीठा।
आपके चरणों में कोटि कोटि प्रेम प्रणाम जी।
कोनी, कोनिया की रामत बसी हुई थी, कोनिया की रामत बसी हुई थी आपके नाम से, अब हवे पहला मोजल नहीं कहूँ बात भी साथ में आ गया।
हमको इतना।
प्रणाम जी। आइए सुंदर साथ जी चलते हैं, तैयार है ना बीतक की रिवीजन के लिए, पुनरावृत्ति के लिए? देवचंद्र जी की बात चल रही थी सुंदर साथ जी, कहाँ तक पहुंचे थे आपको याद होगा? कच्छ तक पहुंच चुके हैं, आगे भोजनगर और उनको दर्शन भी हो चुके हैं सुंदर साथ जी। और इसमें कमलेश भाई जी के बनाए हुए शॉर्ट नोट्स बहुत काम आ सकते हैं, अगर आपके पास हैं तो खोल लीजिए, फटाफट उत्तर आते जाएंगे। अब ये बताइए, श्री Taartam का अवतरण होने वाला है, श्री Taartam की चौपाइयों का अवतरण, पहली चौपाई कहाँ उतरी, फिर दूसरी, तीसरी, चौथी, पांचवी कहाँ उतरी और फिर छठी कहाँ उतरी? पहली, पहली चौपाई कहाँ उतरी जी? श्री Taartam की पहली चौपाई कहाँ उतरी, किसके मुख से उच्चरित हुई? ये बहुत इंपॉर्टेंट है जी। हाँ जी, कुसुम गुप्ता आंटी प्रणाम जी।
प्रणाम जी। पहली चौपाई देवचंद जी के घर में या श्याम जी के मंदिर में उतरी, उन्हीं के मुंह से उच्चारित हुई। और दूसरी, तीसरी, चौथी और पांचवी जो है वो दीप बंदन सूरत में।
सूरत में, अच्छा हाँ जी, एक मिनट, इसको एक सुंदर साथ जी से और सहभागिता, सहयोगिता, हाँ जी, तो सुनीता सिंगल दीदी प्रणाम जी। अति सुंदर कुसुम आंटी प्रणाम जी। हाँ जी,
प्रणाम जी दीदी। दूसरी, तीसरी, चौथी चौपाई दीप बंदर में उतरी थी और पांचवी अनूप शहर में उतरी।
हाँ जी। और पहली चौपाई किसने उच्चारण की, श्री Rajji ने या फिर, अ, देवचंद्र जी ने, किन्होंने उच्चारण किया था उनका?
जी वो जो स्वरूप राज्य जो राज्य स्वरूप में जो दिखाई दिए थे उन्होंने।
उन्होंने उच्चारित किया था जी।
हाँ जी।
प्रणाम जी, प्रणाम जी सुनीता दीदी। एक और सुंदर साथ इसमें बताएंगे ज्योति जी, प्रणाम जी।
प्रणाम जी। क्या पूछी, थोड़ा एक बार और पूछिए क्वेश्चन, पता नहीं चला।
Taartam की चौपाइयां कहाँ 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 अवतरित हुई, पहली चौपाई के बारे में बताना है।
हाँ जी, पहली चौपाई तो जब धन्य सतगुरु महाराज जी आ गए थे घर पे तो वहां पे उतरी थी।
जी।
जब कथा सुन के आ गए, दर्शन दे दिए राज जी, उसके बाद वो आज वो उसको राज मंदिर कहा जाता है वहां पे।
हम्म। बिल्कुल, अति अति सुंदर। कमलेश भाई जी, आप इन चौपाइयों के बारे में बताइए, Taartam की चौपाइयां कहाँ कहाँ उतरी, किनके मुख से उच्चारण हुआ, किन किन के मुख से? जी प्रणाम
पहली चौपाई नवतनपुरी में उतरी थी, जो देवचंद्र जी के हृदय में विराजमान थे ना, श्यामा जी के द्वारा आवेश स्वरूप ने कहलाई।
जी। जी।
और दूसरी, तीसरी, चौथी और पांचवी दीप बंदर में उतरी थी, और छठी चौपाई वो उतरी थी अनूप शहर में।
जी, बहुत सुंदर। और पहली चौपाई में तन कौन सा दिख रहा था?
तन तो देवचंद्र जी का था, लेकिन वो श्यामा जी के द्वारा उस आवेश स्वरूप में कहलाई थी Rajji ने।
बिल्कुल सही। दूसरी, तीसरी, चौथी, पांचवी, छठी चौपाई में तन कौन सा दिख रहा था?
तन भी वो देवचंद्र जी का ही था तब भी।
उस दूसरी, तीसरी, चौथी, पांचवी कहाँ उतरी थी भाई?
दीप बंदर में नहीं, वो तो श्री जी का था, मेहराज था कुछ।
बिल्कुल सही, अति सुंदर। सोचिए तन बदल गया पूरा। और इससे भी Rajji शिक्षा देते हैं, तन बदल जाए तो अगर धोखे में रह गए हम कि तन बदल गया, हमारे सतगुरु तो चले गए, तो Taartam की एक ही चौपाई में हमें वो करना पड़ेगा सेटिस्फेक्शन, पूरा Taartam भी नहीं मिलेगा, उसमें भी तन बदल चुका है। सुंदर साथ जी, अति सुंदर कमलेश भाई जी, एक Taartam की छह चौपाइयों में भी तन बदल चुका है। सुंदर साथ जी, हाउ ब्यूटीफुल। अगर तनों के चक्करों में पड़े रह गए तो Taartam भी पूरा नहीं होगा। और स्पेशल फोकस जो दिया गया था स्वामी जी के टीका में कि जब देवचंद्र जी, धनी श्री देवचंद्र जी अपने घर आ जाते हैं कथा सुन के, तब उनके मुख से Rajji के आवेश द्वारा वो बताया जाता है, निज नाम श्री जी, Krishna जी अनादि अक्षरातीत, सो तो अब जाहिर भय। सो पे बहुत ज्यादा फोकस दिया था तब, यदि आपको याद हो, नहीं तो कहते ना मैं तो अब जाहिर भया। अगर Rajji स्वयं सामने खड़े होके कह रहे होते तो कहते मैं, हम तो अब जाहिर भय, मैं नहीं कहते तो हम तो अब जाहिर भय, पर क्या कह रहे वो तो सो तो अब जाहिर भय। तो इसलिए देवचंद्र जी उनके बारे में कह रहे हैं, कहलवाए, कहलवा तो धनी जी रहे हैं। बाकी की दूसरी, तीसरी, चौथी और पांचवी चौपाई दीप बंदर में उतरी, जयराम कंसारा जी के का स्थान है या यदि आपको याद हो। और सबसे एंड सिक्स्थ वाली चौपाई आयो आनंद अखंड घर को श्री अक्षरातीत भरतार, वो कहाँ पर उतरी? अनूप शहर में उतरी। वो सनंद का स्थान है, सनंद वहां से उतरनी शुरू हुई थी सुंदर साथ जी। हाँ जी, तो अब ये बताएंगे इसमें कुछ चेंजेस भी हुए थे, श्री देवचंद्र जी सत्य छे इस प्रकार का कुछ था और उसका कुछ और हो गया था, वो कहाँ हुआ था?
पहले जब Taartam उतरा तो श्री देवचंद्र जी सत्य छे, इस प्रकार उतरा था। फिर श्यामा जी वर सत्य हैं हो गया। वो कहाँ जाकर हुआ, कहाँ चेंजेस हुए? ये दीप बंदर में हुए, दो ही स्थान हो सकते हैं, या दीप बंदर हो सकता है या फिर अनूप शहर हो सकता है। तो कहाँ पर चेंजेस आए उनमें, कौन से सुंदर साथ जी बताएंगे? क्योंकि जब इनिशियली श्री Taartam उतरे तो देवचंद्र जी सत्य छे उतरा था, फिर बाद में उसमें चेंज हो गया। कहाँ हो सकता है, एक जगह उतरा होगा, दूसरी जगह बदल दिया होगा। उतरा कहाँ पर है पता ही है हमें, तो दूसरी नेक्स्ट वाली जगह पे बदल गया होगा। ज्योति सिंह जी प्रणाम जी।
जी अनूप शहर में वो बदल गया था वहां जाके।
जी अति सुंदर, क्योंकि दीप बंदर में उतरे हैं तो अनूप शहर में उनको बदल दिया गया होगा। वेरी इजी, इस प्रकार से, इस प्रकार से ध्यान देंगे ना तो कभी नहीं भूलेगा। अति सुंदर ज्योति जी प्रणाम जी। प्रणाम जी। श्रीनिवास अंकल, आपको देखकर बहुत खुशी हो रही है क्योंकि you are life of this questionnaire, क्योंकि हम आपके पास ही आते हैं, कुछ इधर उधर हो जाए। आपकी तबीयत ठीक है अंकल? प्रणाम जी।
हाँ, तबीयत पहले से तो सुधार है, धीरे धीरे ठीक हो रही है।
शुक्र है Rajji.
आज लेट हो गया, क्षमा चाहता हूँ।
नहीं नहीं नहीं, शुक्र है आप आ गए हैं, आपके चरणों में प्रणाम जी। शुक्र है धनी, प्रणाम जी। हाँ जी, तो आइए सुंदर साथ जी अगला प्रश्न। अब ये बताइएगा, जब, अ, चौपाइयां उतर जाती हैं, द, द वेरी नेक्स्ट, कुछ दिन के पश्चात, उसी समय घर आते हुए नहीं, श्याम जी के मंदिर से घर आते हुए नहीं, उनके भी पश्चात घर आके Taartam की एक चौपाई उतरती है, उसके बाद कौन से ऐसे पहले सुंदर साथ होते हैं जो जिनके साथ ये शेयर करते पहले सुंदर साथ? सोचिए, अखंड का ज्ञान सुनने वाले पहले सुंदर साथ कौन से हैं? बहुत सौभाग्यशाली वो सुंदर साथ रहे होंगे जिन्होंने कभी सुना नहीं। कृषांगी जी प्रणाम जी।
प्रणाम जी। श्री गांगजी भाई होते हैं, सबसे पहले उनको मिलते हैं, उनसे वो बात करते हैं।
हाँ बिल्कुल सही स्नेह दीदी, प्रणाम जी, चरणों में कोटि गांगजी भाई पहले सुंदर साथ होते हैं जिनको पता लगता है पनिहारिन का बड़ा सुंदर प्रसंग आता है वहां पर।
प्रणाम जी।
उसके बाद मुझे ये बताइए, उनके बाद फिर बड़ी सुंदर चर्चाएं चलती हैं, उनके घर में सुंदर साथ की संख्या बढ़ती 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 चली जाती है, चर्चा में चढ़ती चढ़ती रोशनाई होती है। ब्रज और रास की चर्चा मुख्य रूप से वहां पर की जाती है। Krishna जी भी ऐसे लगता है दो दो तीन तीन टाइम आकर भोजन करते हैं सुंदर साथ जी के साथ। अति सुंदर। अच्छा ये बताइए अब कि वहां पर कुछ, अ, शिकायत वगैरह होती है या क्या? पहले, अब इसके बाद कौन सा प्रसंग आता है सुंदर साथ जी? सबसे पहले कौन सा प्रसंग आता है? मिहिर राज जी की ओर चलते हैं हम सुंदर साथ। कल हमने मिहिर राज जी के जन्म की तिथि हम सबने की थी, सबको याद है ना अभी तक ज-, मिहिर राज जी के जन्म की तिथि क्या थी? चतुर्दशी तो सबको ही याद है, चौदह तो सबको ही याद है पक्का। तो वो शुक्ल थे, ये Krishna है, है ना, क्योंकि वो धनी श्री देवचंद्र जी थे, ये Prannath जी हैं, तो कुछ बदल दिया Rajji ने यहाँ पर। वो शुक्ल थे, ये Krishna है, वो शुक्ल पक्ष थे, ये Krishna पक्ष है। चतुर्दशी सेम टू सेम रख दी यहाँ पे, और महीना बदल गया है। वो जब गए थे ये तब आए हैं, यानी वो भादों में गए थे, ये भादों में आए हैं। तो इस प्रकार याद रख सकते हैं। हाँ जी, अनीता त्यागी दीदी प्रणाम जी।
प्रेम प्रणाम जी दीदी। ए, इसके बाद में वो प्रसंग आता है कि वो मेघ भाई मेघ भाई जी जो है ना अपनी बुआ को आकर बताती हैं कि वहां पर बहुत प्यारी चर्चा हो रही है।
अरे बहुत सुंदर। अच्छा, मेघबाई अपनी बुआ को बताती हैं आके, ये बिल्कुल आप
नहीं नहीं नहीं। <laughs> मेघ भाई तो उनकी बुआ है, मेघ भाई तो बुआ है उनकी।
जी,
हाँ जी।
तो कौन बताती हैं आके?
हम्म, उनका नाम है
आज।
अजबाई।
<laughs> बिल्कुल सही, अति सुंदर, अति सुंदर।
<laughs> अजबाई जी। हाँ, जी।
अजबाई जी, अजबाई जी का, हाँ जी, मेघबाई जी को बताती हैं।
मेघ भाई जी को बताते
अजबाई जी का क्या लेना देना है उनसे? मेघ अजबाई जी कैसे मिल जाती हैं?
हैं। गांग
मेघबाई जी की तो भतीजी हैं, गांगजी बाई की क्या लगती हैं?
हाँ, गांगजी भाई जी के बेटे की बहू है वो। वो उन्हीं के वहां पर प्यारी सी चर्चा होती है।
अच्छा,
वो बता।
बहुत सुंदर। गांगजी भाई के घर पे चर्चा होती है और ये उनके बेटे की पत्नी है, श्याम जी की पत्नी है अजबाई, है ना। और इनकी दो बेटियां भी हैं, बेटियों के नाम याद है बड़े?
हाँ जी, हाँ जी। हर भाई, हर भाई और लाड भाई।
अरे वाह, क्या बात है, कुछ भी पूछ लो सुंदर साथ से। हर बाई लाड बाई, क्योंकि इन्होंने देवचंद्र जी से लाड बहुत पाए हैं। सुंदर साथ जी हंसती खिलखिलाती रहती हैं और खुश रहती हैं, रोज उनके दर्शन करती हैं और सब सुंदर साथ भी बहुत रीझ जाते हैं उनके ऊपर। अति सुंदर। तो ये अजबाई जो कड़ी बनी है, हम में से कौन कौन से सुंदर साथ ने तब से कड़ी बनना शुरू कर दिया है? हम में से कितने सुंदर साथ ने कम से कम एक सुंदर साथ को बताया है, जो भी सुना हो, कोशिश की है, चाहे फोन करके, चाहे वो सफल हुआ हो या ना हुआ हो, डजेंट मैटर, वो Rajji पे निर्भर करता है, पर हमने कोशिश की या नहीं, केवल एक सुंदर साथ को बताने की। आज नोट कर लीजिए, ये प्रण हमने लेने हैं। चाय कॉफी बहुत दूर छूट गई, अब एक साल होने वाला है सुंदर साथ जी उसको, अब नए प्रण लेने का समय आ चुका है, हमें भी डूबना है। स्वामी जी का आदेश है, एक सुंदर साथ कम से कम एक और सुंदर साथ को बताएंगे और उनको प्रेरित करने, करेंगे श्री मुखवाणी से, श्री बीतक साहेब से जुड़ने के लिए। तो आज से हर सुंदर साथ एक सुंदर साथ को जरूर सूचना देगा, वो माने ना माने पिया जी की इच्छा। हाँ जी, तो सुंदर साथ जी अब हम चलते हैं अगले प्रश्न की ओर, जो कि है अच्छा, ये कड़ी तो बड़ी सुंदर बन गई, अजबाई जी उनकी कड़ी बन गई। अब क्या आगे प्रसंग, ये बहुत इंपॉर्टेंट वाला है, इसको इस, इसको अच्छे से करेंगे। कौन सा ये विक्रम संवत चल रहा है जब ये कड़ी बनने का प्रसंग आया? कौन सा विक्रम संवत की बात हो रही है? कितने उम्र हो चुकी है मिहिर राज जी की जब ये प्रसंग घटित हो रहा है? अजबाई जी जब, जी बिल्कुल सही, अति तिथियों की बात आए और हमारे विदुर भैया का हैंड ना रेज हो, ऐसा तो हो ही नहीं सकता। प्रणाम जी भाई।
हाँ जी, प्रणाम जी। जब मीरा जी बारह वर्ष दो महीने दस दिन के थे और विक्रम संवत सोलह सौ सतासी का साल था।
अरे क्या बात,
विक्रम संवत सोलह सौ सतासी दोनों स्वरूप का मिलन हुआ। जी प्रणाम जी।
बिल्कुल सही, अति सुंदर विदुर भैया प्रणाम जी। आप एक सेवा भी कीजिएगा जरूर तिथियों से रिलेटेड। हमारे दुष्यंत भैया और विदुर भैया मिलकर कैलेंडर में, अ, पन्ना धाम का कैलेंडर आपके पास होगा, जब भी कोई विशेष दिन हमारे समाज का आने वाला हो तो तिथियों से रिलेटेड सेवा आप दोनों कीजिएगा जरूर। हफ्ता दस दिन पहले इन्फॉर्म कीजिएगा। फॉर एग्जाम्पल छत्रसाल जी जयंती आने वाली है तो उसकी तैयारियां शुरू कर लीजिए, तो हम सुन्दरसाथ कुछ अलग ढंग से उसकी तैयारी किया करेंगे। तो आप ये सेवा कर सकते हैं भाई। प्रणाम जी। आपका इंटरनेट, अरे अरे वाह, थैंक यू सो मच, प्रणाम।
हाँ जी।
और शांता जी का भी बहुत बहुत शुक्रिया विदुर भैया का नाम तिथियों की सेवा में देने के लिए। Thank you Shanta ji, perfect. और दुष्यंत भैया और विदुर भैया ये सेवा बहुत सुंदर कर पाएंगे। हाँ जी, सोलह सौ सतासी, क्यों सोलह सौ सतासी? पिचहत्तर में बारह जमा करो सोलह सौ सतासी आ जाता है, है ना। और बारह को मैंने पता है कैसे याद किया, एक दो नहीं, पहले दो महीने और फिर दस दिन, दस और दो बारह ही तो होता है। तो, अ, बारह वर्ष दो महीने और दस दिन, इस प्रकार बारह को तोड़ के दो और दस कर दिया हुआ है आगे, बस कुछ भी नहीं है। और तो इतने, इतनी आयु एग्जैक्ट थी उनकी। अभी तो Rajji घंटे भी लिख देते कितने घंटों के हैं, पर बोले इनसे इतना ही हो जाए तो बहुत है। तो बारह, दो और दस याद रखेंगे। सोलह सौ सतासी में मिले हैं। ये मिलन उनके सुन्दरसाथ जी जन्म की बधाई पूरे ब्रह्मांड को है। आपने देखा होगा, मैंने ये बात नोटिस की है, आप भी नोटिस करना। आज बधाई ब्रिज घर घर, Krishna जी का जन्म होता है तो बधाई किसको देते हैं? ब्रिज के घरों को बधाई देते हैं। आप श्री मुखवाणी में पढ़ना, ये चौपाई है श्री मुखवाणी में, आज बधाई ब्रिज घर घर, ब्रिज के घर घर में बधाई हो रही है। पर जब देवचंद्र जी पैदा होते हैं, उनके तन का जन्म होता है, तो बधाई पूरे ब्रह्मांड को। क्यों तब ब्रिज में बधाई क्यों दी? क्योंकि ब्रिज अखंड हुई है। सुन्दरसाथ जी ध्यान दीजिएगा, अभी तक ब्रिज ही अखंड हुई तो बधाई भी ब्रज को ही दी गई। अब पूरा ब्रह्मांड अखंड होने वाला है। 28वें कलयुग में जो जो आया है सारा ब्रह्मांड ट्वेंटी एट्थ कलयुग है, क्योंकि तो 8 बहिश्तों में कोई ना कोई बहिश्त तो इस ब्रह्मांड को मिल ही जाएगी। 4 हो चुकी, बाकी चारों में से, तो इसलिए ब्रह्मांड को बधाई हमारे धनी श्री देवचंद्र जी के जन्म दिवस पर। हमारे लिए सबसे बड़ी बधाई जब ये दोनों मिले हैं सुंदर साथ जी, और Prannath जी Prannath जी के स्टेप्स की ओर बढ़ना शुरू हुए जब वो अक्षरातीत की शोभा उनको मिली। अच्छा, इसके बाद क्या होता है सुंदर साथ जी, उनका जन्म होता है, वो मिलते हैं देवचंद्र जी से। अब आगे आगे क्या होने लगता है, सबसे पहले कौन सी घटना होती है, कैसे उनके दिल में आता है, कौन उनको लेकर जाता है वहां पर मिलाने के लिए? कड़ी तो अजबाई बनती है, है ना, सबसे पहले कड़ी तो बनती है। मेघबाई जी को पता लगता है, मेघबाई जी कौन है, सबसे बड़े भाई हरिवंश ठाकुर जी की पत्नी है। पता तो उनको लगता है, भाभी बोलती है मैं क्यों जाऊं, मैं तो ना इनको भेज देती हूँ। वो किसको बोलती हैं सुंदर साथ जी बताएंगे, किसको बोलते, कौन जाता है अ, सबसे पहले उनके घर में से चरणों में जाता कौन है? जी वेरी गुड, अति सुंदर। दीक्षा जी प्रणाम जी।
प्रेम प्रणाम जी। गोवर्धन भाई जाते हैं सबसे पहले उनके।
बिल्कुल सही, अति सुंदर, वेरी गुड। गोवर्धन भाई तीसरे नंबर के भाई हैं। इसी के साथ यदि सुंदर साथ जी को याद हो तो बताएंगे चारों भाइयों के नाम क्या है, उनके चारों भाइयों के, टोटल तो 5 हैं, उनके चारों भाइयों के नाम क्या हैं? 5 हैं क्या टोटल? बताइएगा सुंदर साथ जी बहुत ध्यान से जी। हाँ जी, वेरी गुड। प्रफुल्ला बेन प्रणाम जी।
Pranam जी। हरिवंश ठाकुर, सामलिया ठाकुर, उद्धव ठाकुर, गोवर्धन ठाकुर और मेहरा ठाकुर।
हाँ जी, इसको बिल्कुल सही बताया प्रफुल्ला बेन, अति सुंदर। इसको ऑर्डर सही करके जिग्ना जी बताएंगे। प्रणाम जी।
प्रणाम जी। सो सबसे बड़े भाई है वो हरिवंश ठाकुर, फिर है वो गोवर्धन ठाकुर है, और फिर है वो सावलिया ठाकुर, फिर महराज ठाकुर और फिर उद्धव ठाकुर।
बहुत सुंदर। इसमें एक भाई का ऑर्डर थोड़ा सा, थोड़ा सा इधर उधर। अच्छा, पहले हरिवंश ठाकुर जी, फिर उसके बाद, उसके बाद सांवलिया ठाकुर,
हाँ, गोवर्धन ठाकुर, सावलिया ठाकुर, ओके, फिर गोवर्धन ठाकुर, गोवर्धन ठाकुर,
और फिर, फिर गोवर्धन, फिर बाकी सही है मिहिर Rajji और उद्धव ठाकुर जी। अति हम्म, यानी गोवर्धन ठाकुर जी बीच वाले हैं, ये ध्यान रखना है ना, वो बिल्कुल मिडल में आते हैं पांचों के।
उद्धव ठाकुर।
अति सुंदर, हाँ जी, वेरी वेरी गुड, बहुत सुंदर।
थर्ड वाले। प्रणाम जी।
हाँ जी, अब सुंदर साथ जी बताएंगे। अब बीच वाले भाई जो है ना गोवर्धन ठाकुर जी, उन्होंने बहुत सुंदर भूमिका निभाई है मिहिर Rajji के जीवन में। तो वो जाते हैं सबसे पहले, उनको जाते हुए थोड़े ही दिन हुए होते हैं अभी तो, और ये भी कहते हैं मुझे भी जाना है। क्या इनको साथ में ले जाते हैं? कैसे घटना होती है? वो आराम से ले जाते हैं भाई की चलो, या फिर कुछ और होता है? नहीं, रानी दीदी कह रहे हैं नहीं आराम से तो नहीं होता, कुछ और होता है। बिल्कुल सही भावना दीदी, प्रणाम जी।
प्रणाम जी, प्रणाम सोनिया दीदी जी, सुंदर साथ जी प्रणाम जी।
प्रणाम।
आराम से नहीं लेके जाते हैं। जब वो बारह वर्ष दो माह और चार दिन के थे तब मेहराज जी ने कहना शुरू किया था कि मुझे आपके साथ चर्चा सुनने जाना है, लेकिन वो नहीं गए। उसके बाद छह दिन तक वो कहते रहे। जब वो बारह वर्ष दो माह और दस दिन के हो गए तब गोवर्धन ठाकुर उनको अपने साथ लेकर गए थे। इस प्रकार छह दिन बीते थे और लास्ट में जब वो पल्लू पकड़ के छोड़ के गए और महराज जी रोने लगे, तो ये लीला पूरी घटित होती है उनके साथ।
अरे हाँ जी, बिल्कुल सही भावना दीदी, अति सुंदर। तो वो वहां पहुंच जाते हैं और पहुंचते ही क्या देवचंद्र जी उनको पहचान जाते हैं सुंदर साथ जी, या वो नहीं पहचान पाते? देवचंद्र जी, धनी श्री देवचंद्र जी पहचान जाते हैं ये कौन सी आत्म आई है आज, और कितने हर्षित हो जाते हैं। पता लग जाता है उनको? क्या देवचंद्र जी को क्या पता लग जाता है? एकता अग्रवाल जी प्रणाम जी।
प्रणाम जी। दीदी वो देखते ही पहचान जाते हैं कि ये इंद्रावती की आत्मा है।
हाँ जी, बिल्कुल सही।
प्रणाम।
अच्छा ये बताइए, एक, अ, रानी दीदी आप तो अपने फेस एक्सप्रेशन से ही सारे उत्तर देते जा रहे हो आज, बिल्कुल उस स्माइल के साथ, अति सुंदर। अच्छा ये बताइए सुंदर साथ जी, उनहत्तर पातियों वाला प्रकरण अभी होता है? जैसे ही माथा टेकते हैं उनहत्तर पातियां निकलती हैं इनके, इनकी जेब में से निकलती हैं, अभी होता है? अभी तो माथा टेका है उन्होंने आके, हैं? सारे सुंदर साथ बता रहे हैं, सारे सहयोगिता निभा रहे हैं। हाँ जी अनु दीदी प्रणाम जी।
प्रणाम जी। इसी समय ही होता है जब वो माथा टेकते हैं तो उनकी पॉकेट जेब में से गिरती हैं, जबकि वो घर से तो कुछ नहीं लेके आए।
अच्छा हाँ जी, बहुत सुंदर। अभी मुकेश भैया बताएंगे। प्रणाम जी।
प्रणाम जी सुंदर साथ जी। हाँ जी, तभी होता है क्योंकि अ, सतगुरु धनी दे, दे, देवचंद जी ने जो है,
नहीं, मैं वेरी गुड वेरी गुड कह दूं तो जरूरी नहीं होता उत्तर सही होता है। <laughs>
सुंदर साथ से यही कहा, कहा था कि आप मतलब उस, उस लीला में श्री Krishna जी देवचंद जी को नहीं, मतलब जो है सुंदर साथ से कहते हैं कि आप सब जो है मेरे से जागनी हो, इस तरह से पा, पाती लिख लिख रही है, लिखवाई सुंदर साथ से।
तो अभी ऐसा, अभी तो वो दस वर्ष के, बारह वर्ष के हैं, अभी होगा ये प्रसंग भाई? अभी तो आए ही हैं।
हाँ अभी तो आए हैं। हाँ
हम्म, तो ये प्रसंग अभी घटित हो जाएगा?
अब
ऐसा लग रहा है जामनगर में सुनता।
अभी तो नहीं, पाती तो आ, ये पत्र तो बहुत पहले लिखवा दिए थे ना, जब से सत्संग होता था।
अच्छा, तो उनकी उनकी जेब से गिर जाएँगे फिर अभी?
हाँ जी अभी गिर जाएँगे, क्योंकि जब प्रणाम करते हैं तभी गिर जाते हैं, तभी पता लग, मतलब जैसे प्रणाम करने के लिए झुकते हैं तभी तो पत्र गिरते हैं, तो ऐसा लगता है कि हाँ मतलब उनको ऐसा होता है कि ये जागनी जो है इनके द्वारा होनी है।
बहुत जी प्रणाम जी। इसके लिए श्रीनिवास अंकल के पास भी चलेंगे। प्रणाम जी अंकल, आप बोल पाएँगे आज?
हाँ हाँ, प्रेम प्रणाम जी जितना जानकारी है। वैसे तो यहीं पर ही जैसे ही प्रणाम करते हैं तो प्रणाम झुक झुकते हैं तो उनके जेब से वो में कृपातियां निकलती हैं।
जी बहुत सुंदर, अति सुंदर, बिल्कुल सही। इसी समय ही जब वो प्रणाम करते हैं ना सुंदर साथ जी, तो उनहत्तर पातियां गिर जाती। अभी आए ही हैं, अभी जस्ट आए हैं और उनकी जेब से वो गिर जाती हैं। अरे वाह, बहुत सुंदर। इसको अंकल ये कंफर्म्ड है ना, इसे इसी समय गिर जाती है ना? हाँ जी, बोल रहे हैं कंफर्म्ड है जी। अच्छा, इसके बाद बताइए, अब मिहिर Rajji चर्चा सुनते हैं, अब उनके दिल में ऐसा क्या आता है कि वो आभूषण भी कहते हैं मेरी पत्नी के ये भी विकार है, ये क्या आता है उनके दिल में ऐसा? और जब ये प्रसंग होता है तो क्या वो सफल होते हैं उस कार्य में जो वो करना चाह रहे हैं, कि ना तो इधर देखते हैं, कोई रास्ते में मित्र मिल जाता है उससे भी मुख मोड़ लेते हैं, सारा कुछ, कोई आ, खाना ऐसा दिखाई दे रहा है कि उनका दिल करे खाने का, उससे भी मुख मोड़ लेते हैं कि नहीं ये भी मेरा विकार है। और क्या वो उस प्रयोजन में सफल होते हैं या नहीं होते हैं, ये जो भी जो भी ये प्रसंग चल रहा है। सुंदर साथ जी, किरण दीदी प्रणाम जी।
प्रणाम जी। वो अपने वो सोचते हैं मेरे को परम धाम क्यों नहीं दिखाई देता, सतगुरु जी को तो दिखाई देता है, वो जो भी वर्णन करते हैं वो देख के बताते हैं, तो मेरे को क्यों नहीं दिखाई देता। तो सोचते हैं ये सब माया के विकार है मेरे में, इसलिए वो सब कुछ छोड़ देते हैं, खाना भी बहुत कम कर देते हैं और बाजार जाते हैं तो मुंह इधर कर लेते हैं, दोस्तों को देख के भी मुंह फेर लेते हैं, अपनी पत्नी के सारे आभूषण भी धनी के चरणों में समर्पित कर देते हैं। फिर वो उनको कहते हैं कि सदगुरु जी कहते हैं कि तुम ऐसा क्यों कर रहे हो, तो उन्होंने फिर बोला कि आपको दिखाई देते हैं परम धाम, मुझे क्यों नहीं दिखाई देता।
तो फिर वो धनदेव चंद जी ने बोला कि आप मेरी गद्दी पर बैठिए, ये एक, ये लीला एक समय में एक ही के तन से होती है, तब आपको दिखाई देगा। तब उनको समझ में आया तो उन्होंने अपनी भूल का प्रायश्चित किया और सदगुरु से माफी मांगी।
हाँ जी, तो ये जिस प्रयोजन के लिए वो कर रहे थे दीदी, बिल्कुल सही, अति अति सुंदर डिस्क्रिप्शन आपने दिया। वो चाह रहे थे कि मुझे क्यों नहीं दिखते, क्या ये प्रयोजन उनका सफल हुआ या नहीं हुआ?
नहीं हुआ, क्योंकि वो सदगुरु के रहते वो नहीं हो सकता। ये उनको परम धाम तो बाद में दर्शन फिर हुए, जब वो अप्सा में थे तभी हुए।
अच्छा जी प्रणाम जी। इसमें मैं एक वो बताना चाहूंगी, स्वामी जी ने इसमें बहुत सुंदर लिखा हुआ है कि जब उन्होंने ये किया तो उनको परम धाम की झलक मिली, उनको पहली बार तभी मिली, और वो सतगुरु महाराज की तरह बाकियों को नहीं दिखा सकते थे, पर खुद देखना अलाउड है सबको, तो उनको तो मिले पर वो आगे नहीं बता सकते थे, क्योंकि एक के अंदर यदि शक्ति है तो वही ये कर सकता है। तो इसमें एक चौपाई बड़ी सुंदर आई हुई थी, आ, मैंने अभी निकाली नहीं हुई है, पर इसमें एक चौपाई बहुत सुंदर आई थी कि उनको परम धाम की झलक मिल गई थी इसमें, तो उनका वो प्रयोजन तो सफल हो गया था, जो वो चाहते थे वो हो गया था, पर जैसे सतगुरु बताते हैं वैसे वो बता नहीं सकते थे अभी, क्योंकि उनके तन से होने वाली लीला आगे होने वाली थी और उतना प्रखर रूप से शायद ना मिलाओ, पर उनको मिल गए थे अंदर तक। हाँ जी, अब ये बताइए, यहाँ तक हम पहुंच गए हैं, बीच में हमने एक बहुत इंपॉर्टेंट घटना मिस कर दी है, बीच वाले भाई की। बीच में एक बहुत इंपॉर्टेंट उनके जीवन की घटना हुई, जो भाई उनको जोड़ा, जिन्होंने जोड़ा था धनी श्री देवचंद्र जी के साथ, उन भाई से रिलेटेड क्या ऐसी कोई घटना जो हमने, हमने मिस कर दी हो सुंदर साथ जी? हाँ जी, कांता बेन प्रणाम जी।
प्रणाम जी दीदी, गोवर्धन भाई का धाम गमन हो गया था।
जी, गोवर्धन भाई का धाम गमन देखिए युवावस्था में ही थे। मिहिर Rajji भी कितने हैं अभी, उनका धाम गमन हो गया बड़े भाई का, उनसे जस्ट बड़े हैं जो तीसरे नंबर के भाई। किसी सुंदर साथ जी को याद है ये धाम गमन कब हुआ था? विक्रम संवत केवल तिथि जी, तो कब हुआ था उनका धाम गमन सुंदर साथ जी को याद है? वृंदा दीदी, नेपाल के सुंदर साथ तिथियों में बहुत बहुत आगे होते हैं।
हजुर प्रणाम, हजुर प्रणाम। सत्रह सौ, सत्रह सौ विक्रम संवत सत्रह सौ।
बिल्कुल सही, बिल्कुल सही।
हजुर।
विक्रम संवत 1700 में गोवर्धन भाई जी का धाम गमन हुआ। उससे ही ये अपने विकारों को हटाने में अकेले पड़ गए थे सुंदर साथ जी, बिल्कुल घर में कोई नहीं है उनकी बात करने वाला भी, तो वही भाई के साथ ये सारी बातें किया करते थे। इसके बारे में भी स्वामी जी ने बहुत सुंदर लिखा है। 100% समर्पण में भी कुछ कुछ उनका भाई के साथ था, जैसे ही भाई ने तन छोड़ा तो वो भी अंदर से छूट गया और फिर आगे बढ़ चले कि अब मुझे पिया चाहिए, अब मुझे विकारों को अपने दूर करना है। तो 1700 में मिहिर Rajji की उम्र क्या थी सुंदर साथ जी? आपको मैं इसलिए पूछ रही हूँ कि आपको उनका जन्म याद है ना जी। मिहिर Rajji की उम्र कितनी है? और सोचिए उतने साल का एक बच्चा ही है, उतने साल का एक युवा है, और वो क्या-क्या सोच रहा है कि मैं अपने विकार छोड़ दूं, पूरी तरह से छोड़ दूं, धन भी दे दूं, आभूषण भी दे दूं, खाना पीना, और कितना उनका स्वास्थ्य कैसा हो गया और उन्होंने भार भी उनका कितना कम हो गया था तब। तो कितने साल की उम्र थी रानी दीदी? प्रणाम जी।
प्रणाम जी, पच्चीस साल की उम्र थी उनकी, क्योंकि 1675 में उनका हाँ जी
जी, क्योंकि सोलह सौ पिचहत्तर, सोलह सौ पिचहत्तर में उनका जन्म था, अभी 1700 हो चुका है, तो 25 साल की केवल उम्र है जब एक युवा ये सोच रहा है, क्योंकि अंदर इंद्रावती जी की आत्मा है और आगे लीला होने वाली है।
उनका जन्म था। और।
हम आज अपनी इस उम्र में क्या उतना सोच सकते हैं? हमारी तो आधी से ज्यादा निकल चुकी है, फिर भी क्या हम इतना सोच सकते हैं सुंदर साथ जी जो वो 25 साल में सोच रहे थे? बहुत ध्यान से एक एक स्टेप लेना है, हम धनी की ओर कितना बढ़ रहे हैं, तब श्री बीतक साहब का मंथन करने का असल फल मिलेगा। जैसे जैसे छोटी छोटी बात को लेकर हम अपनी रहनी में पिरोते चले जाएंगे, पिरोते चले जाएंगे। हाँ जी सुंदर साथ जी, अब आगे चलते हैं। अगला प्रश्न जो है जी, अब इसके बाद सुंदर साथ जी ऐसा कुछ होता है कि अ, बाल बाई जी कुछ कहती हैं कि एक भाई ने तो तन छोड़ दिया है, और बीच में एक और घटना होती है, एक और घटना इससे पहले, सॉरी आपने हैंड इसके लिए रेज की है, एक घटना और होती है दो सिपाहियों वाली, मैं बीच में हिंट देती जाऊंगी। तो दो सिपाहियों वाली एक घटना होती है, तो वो कौन सी घटना है दो सिपाहियों वाली इसके पहले? हाँ जी, दो सिपाही की कौन सी घटना होती है? वेरी गुड, अति सुंदर, बहुत सुंदर, बहुत सारे ऐसे बीतक आती जा रही है सुंदर साथ जी। So proud of you, I am so happy कि मेरे सुंदर साथ को जब ये एक एक घटना पता होगी ना, तो हमारे जीवन में जो घटित हो रहा है ना उससे हम मैच कर पाएंगे। उस लेवल को मैच करने के लिए उसको याद रखना, थोड़ा थोड़ा दिल में ताजा होना जरूरी है। शांति देवी जी आप बताइए। प्रणाम जी।
प्रणाम जी। सतगुरु जी चर्चा कर रहे थे तो उनकी शिकायत कोई किया कि कायस्थ घर में बैठकर एक मैंने चर्चा करते हैं, देवी देवताओं की शिकायत करते हैं। इस वहां पर स्त्री पुरुष मिलकर कथा सुनते हैं, इसकी जांच कर की जाए।
तो दो कोतवाल गए उसको दे, देखने के लिए वहाँ गया, बताए थे कि दीपक जलता है उसी का निशान देके जाना है। और दोनों गए तो एक तो कुएं का परिक्रमा करता रह गया सारा रात, और एक चला गया वहां पर, क्या कहते हैं हम उसको, माँ
धरोल।
धर, हाँ धरोल चला गया।
जी।
और सुबह हुआ तो, तो देखा कि वो, तो मैं यहाँ पर आ गए हूँ। अब ये देखा कुएं के परिक्रमा कर, दोनों बहुत क्रोधित हुए। अब बोले कि वो मिलेगा तो उसको जान से मार देंगे। दोनों के घर में यहाँ कोलाहल हो गया था, कहाँ गए, आपस में पूछताछ करे। यही ठीक है।
जी, बहुत सुंदर, अति सुंदर शांति आंटी, बहुत बहुत सुंदर। हाँ जी, अब एक बात और बताइए सुंदर साथ जी, बारह कोस दूर धरोल चला गया, धरोल का नाम और कहाँ आया है? आगे आएगा, हम जब तक कर चुके हैं थोड़ा थोड़ा याद होगा। धरोल का नाम और कहाँ सुना था हमने? धरोल वेरी इंपॉर्टेंट जी। अरे वाह, अभी नोट्स बहुत आगे हैं, पहले से पता है सुंदर साथ जी को। हाँ जी, तो धरोल कहाँ पर है? जयश्री बेन प्रणाम जी, कहाँ आया नाम?
प्रणाम जी। वो जब अ, मेहरा जी कला जी के यहाँ रहते थे उसमें तभी ढोल का एक प्रसंग आता।
बिल्कुल सही, अति सुंदर। कला जी के वहां धरोल में नौकरी करने जाते हैं मिहिर Rajji. क्या धरोल का नाम कहीं और भी आया है सुंदर साथ जी? कला जी के अलावा भी आया कहीं? कुसुम आंटी प्रणाम जी।
प्रणाम जी। जब वो जूनागढ़ जा रहे होते हैं तो रास्ते में जो नदी के किनारे पर उनको वो मिलती है फूलबाई, तो वहां पर धरोल का नाम आया था।
जी, मैं यही बोलने ही वाली थी बस कि क्या वहां पर भी धरोल आया था? सुंदर साथ जी सोचिए, क्या वो धरोल ही था? सोचो सोचो, क्या वो धरोल ही था? रानी दीदी प्रणाम जी।
प्रणाम जी दीदी जी। हाँ जी, धरोल ही था वो।
धरोल ही था वो, पक्का धरोल था। आइए आइए अभी देखते हैं। ऐसे कर रही है अनीता दीदी, तो धरोल नहीं था वो। कमलेश भाई जी प्रणाम जी।
जी था, धरोल नहीं था।
हाँ, क्या था भाई?
दोरा जी, दोरा जी, दोनों अलग अलग है।
हाँ, वो एक जैसे लगते हैं सुनने में, ध ध र ध र है ना, तो वो धोरा जी है, क्योंकि वहां तेज कुंवरी मिली है भाई, वहां कला जी मिले हैं, वहां तेज कुंवरी मिली है। धरोल और धोरा जी एक कैसे हो सकते हैं, है ना? कहाँ कला जी, कहाँ हमारी तेज कुंवरी। तो याद रखना है, आप सभी सुंदर साथ याद रखेंगे, मेरी तेज कुंवरी अति सुंदर, अति सुंदर कमलेश भाई जी। जी धोरा जी, और वो भी एक गांव बसाने गए थे। अच्छा बताओ कौन सा गांव बसाने गए थे तो धोरा जी रास्ते में आया था? बताओ बताओ।
<laughs> बहुत सुंदर, अरे वाह सुंदर साथ जी, क्या बात है, वेरी गुड वेरी गुड। इतने सारे सुंदर साथ जी को पता है, बहुत ही प्यारे। हाँ जी, अ, सुषमा धामी जी प्रणाम जी।
प्रणाम जी, सौरठ गांव।
हाँ जी बिल्कुल सही, सौरठ गांव बसाने गए थे। अच्छा एक बात और सुंदर साथ जी बताएंगे, सौरठ गांव बसाने गए तो थे, पर वो गए कहाँ थे एक्चुअली, कौन सी जगह पे गए थे, उसका मेन क्या नाम था? सौरठ गांव था और शहर जैसे समझ लीजिए क्या नाम था, कहाँ गए थे और सौरठ गांव बसा दिया था उन्होंने? जी वर्षा गर्ग जी प्रणाम जी।
प्रणाम जी दीदी, जूनागढ़ गए थे।
जी बिल्कुल सही, अति सुंदर। जूनागढ़ गए थे, सौरठ गांव बसाने गए थे, रास्ते में धोराजी आया था, तेज कुंवरी वहां पे मिली थी। और धरोल और धोराजी में आज के बाद बिल्कुल कंफ्यूज नहीं होना, मेरी तेज कुंवरी जहां मिली वो धोराजी जी लगा हुआ है, धरोल के साथ जी नहीं लगा हुआ, क्योंकि वहां तो कला जी है, है ना, नहीं वहां भी लगा हुआ कला जी, वहां <laughs> वहां धोरा जी नहीं लगा हुआ, वहां कला जी लगा हुआ है। यहाँ दो जी लगे हुए हैं क्योंकि <laughs> यहाँ पर धर-, धोरा जी भी और तेज कुंवरी जी भी, यहाँ दो जी लगे हुए हैं, वहां केवल कला जी लगा हुआ है, वहां धरोल के साथ जी नहीं लगा हुआ। ठीक है, तो ऐसे थोड़ा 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 हंसी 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 में करेंगे ना तो बिल्कुल कभी भी कहीं नहीं जाएगा सुंदर साथ जी। हाँ जी, तो अब हम थे धरोल में थे, तो सिपाही गया था धरोल में, वापिस आ जाइए वहीं पे उसी जगह पे। अब इस प्रसंग के बाद वो कहते हैं एक तो भाई छोड़ चुका है तन, कहीं ये भी ना छोड़ दे। ये किसने बोला था? ये एक भाई तन छोड़ चुका है, ये दूसरे भाई का भी ख्याल कर लीजिए। ये इन्होंने पहली और आखिरी बार चिंता की है उन्हों-, उनकी, पहली और आखिरी बार उन्होंने चिंता की है। तो ये डायलॉग बड़ा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि उसके बाद तो फिर और ही कुछ होता गया जैसे जैसे मूल स्वरूप का हुक्म होता गया। सविता बेन प्रणाम जी।
प्रणाम जी सुंदर साथ जी। એ તો વાલબાઈ જી કીધું તું કે એક ભાઈએ તન છોડી દીધા પણ મહારાજ પણ છોડી રહ્યા.
बिल्कुल ऐसे ही बोला होगा सविता बेन, बिल्कुल ऐसे ही गुजराती में ही बोला होगा, क्योंकि गुजरात में वो रहते थे, इसीलिए शायद आपके मुख से ही सुनना जरूरी था। ऐसे ही बोला होगा, एक भाई पण छोड़ दी थी तो आगे दूसरा भाई भी ना छोड़ दे। तो इसलिए अब बताएंगे सुंदर साथ जी, अब दूसरा भाई भी ना छोड़ दे तो उनको कहाँ भेज दिया, फिर कहाँ भेज दिया उस भाई को, यानी कि मिहिर राज जी को कहाँ भेज दिया जाता है और क्या करने के लिए भेजा जाता है? बहुत ध्यान दीजिएगा, मेन ट्रिप पे नहीं जा रहे हैं अभी, बीच में एक शॉर्ट ट्रिप आता है, शॉर्ट। हाँ जी बसंत भाई जी प्रणाम जी।
जी प्रणाम जी। अरब देश भेजा जाता है खेताबाई के इधर, खेताबाई को
मेन ट्रिप में मेन ट्रिप नहीं भेज रहे अभी भाई। बहुत सुंदर, आपका बिल्कुल सही है, उनको भेजा जाएगा अभी। उसके पहले ना एक शॉर्ट ट्रिप पे भेज देते हैं कुछ लेने के लिए, किताबें।
हाँ, अहमदाबाद।
हाँ जी, क्या लेने भेजते हैं?
प्रणाम।
कुछ महेश्वर तंत्र है ना, इस हाँ, पुराण संहिता, महेश्वर तंत्र, अति सुंदर।
हाँ, साक्षिया के लिए।
तो किताबें लेने के लिए अहमदाबाद शॉर्ट ट्रिप, ये हम जरा भूल जाते हैं इस शॉर्ट ट्रिप को, तो ध्यान दीजिएगा। सहयोगिता में जो भूले बिसरे ये होते हैं ना, ये सारे आ जाते होते हैं, <laughs> इसलिए छोटी छोटी चीजों पे बहुत ध्यान दीजिएगा, क्योंकि ये जो सहयोगिता बनाने वाले ना, वो बड़े अच्छे से इन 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 चीजों पे बहुत ध्यान देते हैं, ठीक है ना। तो शॉर्ट ट्रिप यानी अहमदाबाद ध्यान रखेंगे, वहां किताबें लेने के लिए उनको भेजा जाता है, महेश्वर तंत्र, पुराण संहिता इत्यादि इत्यादि। अब चलते हैं, उसके बाद कहाँ जाते हैं सुंदर साथ जी? अब जाते हैं अरब। अब किताबें लेकर आ जाते हैं, उनका मन भी थोड़ा इधर उधर हो जाता है। अब कब जाते हैं अरब, कितने साल वहां रहते हैं और वहां की मुख्य, पहले तो ये बताइए कब जाते हैं और कब वापस आते हैं। जी एकता अग्रवाल जी, प्रणाम जी।
जी वो दो सत्रह सौ चार में जाते हैं, वहाँ चार साल रहते हैं, पांच साल रहते हैं, फिर वापस आते हैं।
जी बहुत सुंदर। चार में जाते हैं सुंदर साथ जी। शांता जी बता रही थी हमें कुछ कि कब जाते हैं। शांता जी ने हैंड नहीं रेज किया पर बता रही थी ऐसे कर। प्रणाम
प्रणाम जी दीदी, प्रणाम जी सुंदर जी। विक्रम संवत 1703 में जाते हैं।
जी, बहुत सुंदर, अति सुंदर। और वापिस कब आते हैं?
1708 में, विक्रम संवत 1708 में।
बिल्कुल सही, अति सुंदर। ये दो सखियां जो है ना स्पेशली, एक शांता जी और एक मधु दीदी, ये सारे उत्तर तो दे रही हैं पर मुझे दिख रहा है और उनके एक्सप्रेशन से पूरे उत्तर पता भी लग रहे हैं। सुंदर साथ जी, अति सुंदर। और कल टीम्स में डिसाइड भी हो गया है, अभी जो सुंदर साथ टीम में नहीं थे पर वो बीतक साहब का रिवीजन अगली बार सहयोगिता में बैठने के लिए maybe they are planning next year, plan नहीं है उसमें नहीं भी बैठना, आप किसी भी टीम में आप बता सकते हैं मैं इनके साथ बैठ के मैं भी बीतक साहब का रिवीजन करना चाहती हूँ, क्योंकि कल पांच छह टीम्स में मैसेजेस आ चुके हैं, बारह में से छह टीमें तैयार हो चुकी हैं बीतक साहब पढ़ने के लिए अपनी अपनी टीम में। Thank you specially Prem team और अ, एक और टीम जिन्होंने इनिशिएटिव लिया था, सिंगार टीम। प्रेम और सिंगार ने ये इनिशिएटिव लिया कि अब हम मिलेंगे और अब हम बीतक साहब पढ़ेंगे, और वो छह टीमों तक फैल चुका है, उनकी मीटिंग फिक्स हो चुकी है। आप भी स्टार्ट कर दीजिए। और कोई भी सुंदर साथ जो सहयोगिता में नहीं भी थे पर वो इनमें रिवीजन करना चाहते हैं, मोस्ट welcome सुंदर साथ जी। सारी टीम्स के नेम, आई, आईडी, पासवर्ड्स और उनके साथ में उनकी डिटेल्स, उनका टाइम, उनका डे, सब कुछ शेयर कर दिया जाएगा ताकि हर सुंदर साथ कहीं भी बैठ पाए।
अब, अब हम टीमों के दायरों से बाहर निकल के कहीं भी बैठ सकते हैं। बस बीतक साहब पढ़िए, उनसे, उनसे शिक्षाएं लीजिए और अपने जीवन में उतारिए। हाँ जी, तो सुंदर साथ जी आगे चलते हैं। 1703 से 1708 तक बीच में वहां पर कौन रहता था, क्यों गए थे, किसने भेजा था? सुंदर साथ जी क्या प्रयोजन था वहां जाने का, अरब जाने का, क्यों गए थे, किसने भेजा, क्या प्रयोजन था, क्या वो प्रयोजन सफल हुआ था कि नहीं? बहुत सुंदर कमेंट्स की सेवा करती हुई हमारी अनीता त्यागी दीदी, प्रणाम जी, अति सुंदर कमेंट्स आप, प्रणाम
प्रेम प्रेम प्रणाम। प्रेम प्रणाम दीदी। वहां पर गांगजी भाई जी के भाई रहते थे, खेता भाई जी, जो 25 साल से वहीं पर रह रहे थे, अपना व्यापार चलाते थे। और हमारे श्री जी जाते हैं वहां पर और उनको समझाते हैं कि चलो आप बहुत दिन से अपने परिवार से दूर हो, और वो माया के कामों में इतने उलझे हुए होते हैं, बोलते हैं अभी करता हूँ, अभी चलते हैं, थोड़ा समेट लूं, लेकिन वो उनको टाइम ही नहीं मिल पाता और उनका धाम गमन हो जाता है। फिर उनकी जो प्रॉपर्टी है उसको जो है वहां के जो थे उन्होंने हड़प लिया। और यहाँ पर जब हमारे श्री जी आए तो बालबाई जी ने गुरु सतगुरु महाराज जी से ये कहा कि तुम्हारे इन्होंने जो है मेहराज ठाकुर जी ने मेरे भाई का, भाई को मार दिया और उनका सारा धन अपने पास रख लिया।
जी, बहुत सुंदर अनीता दीदी।
प्रणाम।
हमारे 5000 सब्सक्राइबर यूट्यूब में पूरे हो गए हैं। सारे सुंदर साथ को बहुत बहुत बधाई हो। इस मौके पे दो लाइनें आपके मुख से, जूम परिवार वो तो बनती हैं, दो लाइनें, एक लाइन भी याद हो तो वो सुना दीजिए।
जूम परिवार हमारा, जूम परिवार, जूम परिवार हमारा, जूम परिवार, जहाँ बरसता हर पल हर क्षण, जहाँ बरसता हर पल हर क्षण, धाम धनी का प्यार हमारा जूम परिवार, हमारा जूम परिवार। प्रेम का धागा ज्ञान के मोती, प्रेम का धागा ज्ञान के मोती, मिलजुल कर सखियां हैं पिरोती, मिलजुल कर सखियां हैं पिरोती, माया के दुखड़े नहीं रोती, माया के दुखड़े नहीं रोती। भावों में भी सब सखियों के, भावों में भी सब सखियों के भरे प्रेम भंडार, हमारा जूम परिवार, हमारा जूम परिवार, हमारा जूम परिवार।
यूट्यूब पर हम यूट्यूब <laughs>
हमारा जूम परिवार। प्रेम प्रणाम सुंदर साथ जी।
प्रणाम जी, प्रणाम जी। हमारा यूट्यूब परिवार, हमारा इंस्टा परिवार, हमारा व्हाट्सएप परिवार, हमारा टेलीग्राम परिवार, तो सारे परिवारों को बहुत बहुत बधाई हो। Thank you so much सुंदर साथ जी। अब आ पीछे हमारी बिटिया भी खड़ी है, नीर बिटिया, उनके चरणों में भी कोटि कोटि प्रणाम जी। हाँ जी, तो सुंदर साथ जी आगे चलते हैं अभी। आ, जी, तो गोवर्धन भाई जब गए थे ना सुंदर साथ जी, पहले उन्होंने अपनी पत्नी पद्मा को भेजा था मिलने के लिए। पहले मेघबाई बोलती हैं मैं नहीं जाऊंगी, देवरानी को बोलती हूँ, चलो पद्मा जी को बोला। और उसके बाद पद्मा जी, उसके ये नाम सुनने के बाद हमारी पद्मा जी को उनके नाम से प्यार हो गया था कि मुझे अपना नाम नहीं अच्छा लगता था। वो बहुत सुंदर सुंदर प्रसंग हमारे सुंदर साथ के भी जुड़े हुए हैं कि मुझे अपना नाम नहीं अच्छा लगता था, ये भी कड़ी बनी है, उसके बाद मुझे भी अपना नाम प्यारा लगने लग गया। फिर गए थे गोवर्धन भाई, मतलब देखो वन टू थ्री कितनी कड़ियां एक को लाने के लिए, एक इंद्रावती जी को लाने के लिए कितनी कड़ियां बन रही हैं, अति सुंदर। हाँ जी, तो अब एक सुंदर साथ जी ने लिखा है, वो भी भाग लेना चाहते हैं या भाग लेने का तो अभी अगले साल है, वो भी बीतक की करना चाहते हैं। आप अपना नाम लिख दीजिए, आपका नाम रेडमी के नाम से लिखा हुआ है, तो आप अपना नाम लिख दीजिए, आपको किसी भी एक उसमें डाल दिया जाएगा सुंदर साथ जी। हाँ जी, अब आगे चलते हैं। तो अरब में शेख सल्लाहू पूरी संपत्ति उनकी हड़प लेते हैं, फिर उसके बाद छेड़ा पकड़ के, वो बादशाह का छेड़ा पकड़ के कैसे अपने आप ही उनके दिल में आ जाता है कि मैं बादशाह के साथ ऐसे उनका, अ, पल्लू पकड़ के, उनका छेड़ा पकड़ के पूछ लूं। कौन बताता है सुंदर साथ जी, कैसे आता है उनके दिल में? अरब देश को इतना जानते भी नहीं, मुस्लिम राज्य है वहां पे, कौन उनको बताता है ये करने के लिए कि जाओ ऐसे करो? हाँ जी, तो ये बता रहे हैं हमारे प्रतिभा जी। प्रणाम जी।
प्रणाम जी दीदी। ये बात श्री Rajji महाराज उनके दोस्त बन करके उनको बताते हैं कि तुम ऐसा ऐसा करना, उनके पल छेड़े को जिस समय वो नमाज अदा करने आए तो उस समय उनके छेड़े को पकड़ करके झटकना और इस तरह से वो कहना उनको।
जी। अच्छा, बहुत सुंदर। अच्छा, तो एग्जैक्टली, बहुत सुंदर। सुधा सिडाना जी, आपने अपना नाम लिख दिया, आप अपना नंबर भी लिख दीजिएगा। प्रणाम जी। अच्छा, ये बताइए, क्या वो बादशाह का जो मित्र के रूप में अरब, अरब के मित्र, अरब अरबी वेश में मित्र के रूप में आते हैं, क्या वो उनसे आ, कहते हैं कि उनसे बात करना या उनको कुछ लिख कर देते हैं कि ये दे देना बादशाह को, ऐसा होता है? या फिर पूरी बात करने का समय मिलता है उनको छेड़ा पकड़ के?
कौन से सुंदर साथ जी को याद है कि ये लिखा हुआ पत्र मैं देता हूँ, ये पकड़ा देना, या बादशाह से इतना समय मिल जाता है उनको, और बादशाह का कुछ टूट भी जाता है क्या उसमें, छेड़ा पकड़ने में कुछ टूट जाता है उनका, ऐसा भी था कुछ? हाँ जी अनु दीदी प्रणाम जी।
प्रणाम जी। वो अरबी जब मिलता है तो वो कहता है कि उस उनको आखिर के अ, समय का याद दिलाना कि मैं मेरे साथ ये गलत गलत हुआ है। और छेड़ा जब पकड़ते हैं तो उनकी कस टूट जाती है, पत्र नहीं देते, कोई भी बात ही करते हैं।
हाँ जी बहुत सुंदर, अति सुंदर, प्रणाम जी, प्रणाम जी। हाँ जी, तो उनकी कस भी टूट जाती है सुंदर साथ जी उसमें, और सारे तैनात हो जाते हैं कि ये क्या हो गया हमारे बादशाह के साथ, पर बादशाह कहते हैं नहीं, इनकी बात मुझे सुनने दो। हाँ जी, तो उसके बाद वो पूरा धन लेकर क्या वापस आ पाते हैं सुंदर साथ जी? पूरा धन लेकर वापस आ जाते हैं, या फिर ऐसा कुछ होता है कि, अ, ऐसे कमाया हुआ धन सेवा के काम भी आता है कि नहीं आता? ये क्या होता है सुंदर साथ जी? क्या खेता भाई जी द्वारा कमाया हुआ पूरा धन सेवा के काम आ पाता है, या ऐसा कुछ होता है कि वो धन चला जाता है? हाँ जी सुषमा शर्मा जी प्रणाम जी।
प्रणाम जी सुंदर साथ जी, सभी सुंदर साथ जी के चरणों में प्रेम प्रणाम। सोनिया दी आपके चरणों में भी प्रणाम, प्रेम प्रणाम। नहीं, वो अनीति द्वारा धन कमाया हुआ था तो इसलिए वो से- Rajji की सेवा में काम नहीं आता है, वो वहीं सारा नष्ट हो जाता है।
हाँ हाँ जी, तो उनके पास, हाँ जी बिल्कुल सही, अति सुंदर मुझे बताया गया है सुंदर साथ जी, उतना ही पूछना है सुंदर साथ से जितना प्रश्न पूछा है उतना ही पूछो, और प्रश्न नहीं पूछना, एक के बाद एक नहीं पूछना, नहीं तो फिर सुंदर साथ हैंड नहीं रेस करेंगे। तो इसलिए ये हैंड्स नीचे करके अब दोबारा वाला पूछती हूँ, ठीक है? तो डरना नहीं है बिल्कुल भी, जितना पूछा है उतना ही पूछूँगी, ठीक है, और क्वेश्चन ऐड नहीं करूँगी उसमें। अच्छा ये बताइए कि वहाँ पर ऐसा क्या होता है कि धन नष्ट हो जाता है? कैसे होता है नष्ट धन, क्या हो जाता है वहाँ? कोई उनसे मिलने भी आता है उसके बाद? ये बाद में करेंगे, पहले ये बताइए धन कैसे नष्ट होता है, क्या वेज Rajji चुनते हैं उनको नष्ट करने के, क्या तरीके होते हैं कि वो नष्ट हो जाता है? हाँ जी मंजुला जी प्रणाम जी।
प्रणाम जी। बालबाई जामराजा को चुगली कर देते हैं।
जी ये तो बहुत सुंदर है, अति अति सुंदर। अरब में कैसे नष्ट होता है सुंदर साथ जी, ये भी बताएँगे, अरब में कैसे धन नष्ट हो जाता है। हाँ जी हमारी किरण दीदी प्रणाम जी।
वो जिस अ, गोदाम में उनका रखा होता है धन, उसमें आग लग जाती है, फिर वो नष्ट हो।
हाँ जी बिल्कुल, और हाँ जी बिल्कुल सही, अति सुंदर, आई कंट्रोल। <laughs> हाँ जी, तो उसके बाद क्या होता है सुंदर साथ जी? बिल्कुल सही, अति सुंदर। अगला प्रश्न अगले हैंड रेज पे, ठीक है, आपको ही बार बार नीचे करने पड़ेंगे, हैंड रेज नीचे करने पड़ेंगे जी भाई। तो अब क्या होता है, उनसे कोई मिलने आता है अरब में सुंदर साथ जी? अरब विजिट करने आता है, उन किसी को भेजा जाता है उनसे मिलने के लिए? कोई मिलने आया हो, विजिट करने आया हो, हालचाल पूछने भेजा था उनका, कैसे हैं, ठीक तो हैं, कहीं बीमार तो नहीं है, अभी तक आए क्यों नहीं है, क्यों भेजा जाता है दो जनों को, और वो क्या करते हैं वहां जाके, क्या नाम है उनके, क्या करते हैं वहां जाके ये दो? हाँ जी सुनीता सिंगल दीदी।
दीदी प्रणाम जी, बिहारी जी को और बालबाई जी को भेजा जाता है।
बिहारी जी बालबाई जी कर आई हैं फॉरेन विजिट?
ओ नहीं, वहाँ तो वहाँ भेजा जाता है, धरोल कल्ला के।
<laughs> वो तो धरोल भेजा जाता है, बिल्कुल सही।
<laughs> धरोल भेजा जाता है।
तो बिहारी जी के साथ कौन रहते हैं हर टाइम? सोचो सोचो। शाह शाह, हाँ जी बिल्कुल सही, बिहारी जी और श्याम जी इकट्ठे ही रहते हैं हमेशा, क्योंकि जो बुराई होती है ना उसको भी दो तो चाहिए होते हैं, एक अकेले का चलता नहीं है सुंदर साथ जी, तो जोड़ा ही होता है, वो भी इधर जोड़े पे जोड़ा उतरता है, उधर भी जोड़े पे जोड़ा ही उतरता है हमेशा।
श्याम जी को।
तो बहुत सुंदर, बिहारी जी और श्याम जी को भेजा जाता है। तो, अ, वहां पर जाकर क्या उनका हालचाल पूछते हैं, कैसे हैं कैसे हो, क्या करते हैं वहां जाके? सुंदर साथ जी बताएंगे क्या करते हैं वहां जाके, वो किस बारे में पूछते हैं, क्या बात करते हैं उनसे? हाँ जी सुनीता दीदी आप ही बताइए। प्रणाम जी।
वो उनसे पूछते हैं क्या बीमार हैं, अ, सदगुरु महाराज बीमार है और के वो दवा दवाई मंगवाई है, औषधि मंगवाई है।
आप सच में धरोल में ही हैं, आप उधर ही हैं अभी।
<laughs>
<laughs> अभी उधर ही हैं, रुकिए कोई बात नहीं, आप उस इंसिडेंट में हैं, आप उसी की चितवन में रहें, ये बहुत अच्छी बात है। रानी दीदी आपने हैंड रेज किया था, आप बताओ, आप भी यही सोच रहे थे? <laughs>
हाँ जी दीदी, मैं भी यही सोच रही थी।
वही सोच रहे थे, वेरी गुड, अति सुंदर।
इसलिए।
अभी अरब में है सुंदर साथ जी, अरब में बिहारी जी, जहां आप बोल रहे थे ना सुनीता दीदी, वहां बिहारी जी और बालबाई जी को ही भेजा जाता है। बिल्कुल सही थे, प्रश्न को थोड़ा सा बदले, उत्तर बिल्कुल सही था। अभी अरब में है तो बिहारी जी और श्याम जी को भेजते हैं, है ना। वो किस पर्पस से भेजा गया है और उनके अंदर कौन सा पर्पस पनप रहा है, ये हमने बताना है। चांद कमल आंटी प्रणाम जी।
प्रणाम जी, प्रणाम जी।
वो तो उनकी हेल्प करने के लिए भेजते हैं कि जाओ उनकी सहायता करो, वो अकेले हैं वहां पर। पर वो वहां जाकर उनसे कोई सहायता नहीं करते और कहते कितने पैसे इकट्ठे किए बता दो, हिसाब किताब मांगते हैं। सारा लिख लिख के पूरा हिसाब बता देते हैं, इतना आग में जल गया, इतना बच गया, और सारा उनको दे देते हैं। और ये भी कहते हैं थोड़ा सा और है, वो मैं हिसाब करके अभी आता हूँ बाद में। तो वो सारा धन लेकर के खुद हड़प जाते हैं और यहाँ आकर के उन पर आरोप लगा देते हैं कि सारा धन वो खा गए, हम्म, मतलब मेहराज खा गए। वो बाद में जो लेकर के आते हैं तो पहले ही उनके कह देते हैं कि वो सारा धन खा गए। उधर बाल भाई जाकर के शिकायत लगा देती हैं राजा के पास कि ये मेरे भाई का धन था और ये खा गया। तो राजा उनको पकड़ करके जेल में डाल देते हैं और उनके पास जो धन था वो भी छीन करके वो अपने राजकोष में डाल देते हैं। तो जो थोड़ा सा था वो भी काम नहीं आया।
बिल्कुल सही, अति सुंदर सटीक। वहां पर जल जाता है, थोड़ा ये खा जाते हैं दोनों और बाकी राजा हड़प लेता है। एक पाई भी सेवा में काम नहीं आती सुंदर साथ जी। जिस प्रकार कमाया जाए उसी प्रकार, तो सोचो अपने शरीर पे भी लगेगा तो क्या काम वो आएगा जो सेवा में काम नहीं आ पाया, वो अपने शरीर पे या अपने बच्चों पे, अपने परिवार पे, अपने समाज पे खर्चा हुआ भी कैसे लाभान्वित हो सकते हैं। इसलिए एक एक पाई सोच समझ के खर्च करनी है। तो सुंदर साथ जी एक प्रश्न और लूंगी, उसके बाद हम श्री सिंधी की ओर चलेंगे। और I think revision तो दो दिन और तो चलने वाली है, जितना भी प्लान कर लो, Rajji जो मास्टर प्लानिंग करते हैं ना, वही वैसे वैसे ही होता चला जाता है। अच्छा ये बताइए, एक ना बीतक साहब में आया था ये, किसी को याद है कितने दिन में अरब पहुंचे थे? जब गए थे ना मिहिर राज जी, कितने दिन लगे थे? प्रफुल्ला बेन फटाफट वो कर रही हैं, फटाफट उनके पास चलते हैं। प्रणाम जी। जी।
प्रणाम जी। चालीस दिन लगे थे।
हम्म, बिल्कुल सही, चालीस दिन नाव में लगे थे उनको सुंदर साथ जी, और फिर वो जाकर अरब पहुंचे थे। अच्छा एक बार नाव में और भी बैठे हैं वो, सत्रह दिन लगे हैं उनको। ये कौन सी नाव थी आने वाली आगे आ, आएगी? सत्रह दिन नाव में बैठे थे तब, ये कौन सी नाव थी, कहाँ से कहाँ जा रहे थे, याद है सुंदर साथ जी को? कहाँ से कहाँ जा रहे थे सत्रह दिन इस नाव में बैठ के? हाँ जी, श्रीनिवास अंकल प्रणाम जी।
वो लालदास जी कहाँ पर रहते थे? वो शहर का नाम दिमाग से हटता है।
ठट्ठा नगर, ठट्ठा नगर।
तो ठट्टा नगर से जब फर्स्ट टाइम चलते हैं तो वो जो जहाज सत्रह दिन तक चला चला जा चला जाता है। और जब वो अचानक राज्य ने वायु वेग जो है वो बदल दिया तो वो वापिस दूसरी साइड से हवा चली तो सुबह को फिर वो सत्रह दिन के बाद की यात्रा एक ही रात में पूरी होकर के वहीं ठट्टा नगर आए।
बिल्कुल सही, अति सुंदर। प्रणाम जी, प्रणाम जी। हाँ जी, बीच में सत्रह महीने भी कहीं आएँगे सुंदर साथ जी, धीरे धीरे सब करेंगे ताकि सारे सुंदर साथ अच्छे से पूरे सुंदर साथ इसको आत्मसात भी कर पाए, रिवीजन भी कर पाए, पूरा डूब के कीजिएगा सुंदर साथ जी। आइए जयकारा लगाते हैं, बोलो श्री प्राणनाथ प्यारे की जय, बोलो श्री सतगुरु महाराज की जय। प्रणाम जी सुंदर साथ जी, प्रणाम जी, चरणों में कोटि कोटि प्रणाम।